हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे SCO vs IRE Dream11 stats plus info, यानी स्कॉटलैंड और आयरलैंड के बीच में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से मैच नंबर सेवन देखा जाएगा उस मैच के बारे में बात करेंगे। इंटरेस्टिंग मैच है क्योंकि दोनों टीम्स बराबरी की हैं, तो यहाँ पे हम कैसे टीम करेंगे वो भी बात करेंगे और किस प्रकार हमारी ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल्स रह सकती है, आज का गेम प्लान क्या होगा, सब बातें हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों जो लोग नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, रेगुलर आपके लिए वर्ल्ड कप की वीडियोस आ रही है। कोशिश रहेगी कल जो इंडिया का प्रैक्टिस मैच है न्यूजीलैंड से वो भी कवर करूं। और जो लोग टेलीग्राम पे नहीं जुड़ रहे, फाइनल अपडेट वहीं पे आता है, चेंजेस हो जाते हैं इंपॉर्टेंट और टीम्स में फ़र्क आ जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं फाइनल अपडेट इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो ज़रूर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे टेलीग्राम में जुड़ जाए। दोस्तों कल जो मैच है बेलेराइव ओवल होबार्ट पे होगा। यहाँ का जो ग्राउंड है फास्ट बॉलर्स को अच्छा सपोर्ट देता है और बल्लेबाजों के लिए बेहतर है गीलोंग की पिच से। मैं गीलोंग से कंपैरिजन इसलिए करूँ क्योंकि मैच वन टू और उसके बाद मैच नंबर फाइव और सिक्स वहां पे हुआ था। अब सेवन और एट मैच जो है वो होबार्ट के ग्राउंड पे होने वाला है। यहाँ पे हमने बीबीएल के मैचेस देखे थे, अच्छे खासे रन्स भी बने थे और विकेट्स गई थी फास्ट बॉलर को, सत्तर में से तिरपन विकेटें फास्ट को। इस वर्ल्ड कप में मैच थ्री फोर है, यहीं पे हुआ, उसमें भी आप देखो इकतीस में से इक्कीस विकेटें फास्ट को। तो फास्ट बॉलर्स का बोलबाला रहा, केवल वेस्ट इंडीज है जिन्होंने वन ट्वेंटी के नीचे रन किए, बाकी सबने रन कर दिए। और आप देखोगे पहले बल्लेबाजी करने वाली स्कॉटलैंड वन सिक्सटी नाइन, जिम्बाब्वे one seventy four, तो रन्स हो जाने चाहिए। हालांकि आपको बता दूं कि यहाँ पे जो टीम्स हैं थोड़ी सी ऐसी है कि कई बार वो विकेट ज़्यादा दे देती है क्योंकि बड़ी टीम्स नहीं है जिसमें बड़े प्लेयर्स हो। हालांकि कुछ कुछ प्लेयर्स हैं जैसे कि जिम्बाब्वे में सिकंदर रजा, आयरलैंड में भी एक दो प्लेयर हैं जैसे कि हैरी टेक्टर है, पॉल स्टर्लिंग है, तो वो चलें तो वो कुछ भी स्कोर लगवा सकते हैं। आयरलैंड और स्कॉटलैंड के बीच में यहाँ पे जो टी ट्वेंटीज हुए हैं तेरह बारी हुए हैं, सात आयरलैंड जीता है, तीन स्कॉटलैंड, एक हुआ है टाई, एक दो गए हैं नो रिजल्ट। टाई मतलब यानी कि बराबरी स्कोर रही, ठीक है। पॉल स्टर्लिंग के बारे में देखोगे तो पांच मैच है टू फोर्टी एट, चार अर्धशतक हैं इनके स्कॉटलैंड के आगे। भैया स्कॉटलैंड को तो तगड़ा खेलते हैं। मैथ्यू क्रॉस ने यहाँ आठ मैच में दो सौ चौंतीस किए हैं, सिलेक्शन कुछ भी नहीं है, दो अर्धशतक इनके आयरलैंड के सामने। रिची बेरिंगटन है, अच्छा स्कोर है, एक हाफ सेंचुरी। एनरी बेलबरीन छह मैच वन नाइनटी एट, दो हाफ सेंचुरी। जॉर्ज मुंजे एक सौ नब्बे, कैलम मैक्लॉयड वन सेवेंटी सेवन। ये आए हैं रन, लेकिन कैलम मैक्लॉयड का एवरेज बहुत तगड़ा है, थर्टी फाइव का एवरेज, और जो इनकी फॉर्म रही है ना इस साल, बहुत ही तगड़ा खेला है कैलम मैक्लॉयड, ध्यान रखना। विकेट्स के मुकाबले में आपको दिखेंगे शाफियान शरीफ नंबर वन पे, शरीफ है नाम से लेकिन बॉलिंग घातक करते हैं, ठीक है, आठ मैच में ग्यारह विकेटें। मार्क वॉर्ड छह मैच में सात विकेटें, रिची बेरिंगटन ग्यारह में चार, माइकल लीजक यहाँ पे सात में चार ऑफ स्पिन से, जॉश डेवी तीन में तीन में तीन विकेट निकाली है, ठीक है। लास्ट जो मैच हुआ एक्चुअली अभी एक प्रैक्टिस मैच भी हुआ था वो बताऊंगा, लेकिन आयरलैंड स्कॉटलैंड के लास्ट मैच में आयरलैंड को एक रन से विन मिला जो ऑफिशियल लास्ट मैच है। रिची बेरिंगटन ने इस मैच में सेवेंटी सिक्स किए थे, मैथ्यू क्रॉस ने सिक्सटी सिक्स, केविन ओब्राइन अब है नहीं सिक्सटी थ्री, गैरेट डिलानी पच्चीस, साफियान शरीफ दो विकेट, हमजा तहीर दो विकेट, सोल दो विकेट, एड्रियन नील दो विकेट, मार्क अडायर दो विकेट। इसमें ये जो प्लेयर्स हैं मैं जो मार्क कर रहा हूँ ये अवेलेबल नहीं है, तो इन लोगों को ध्यान आपने नहीं देना, बाकी के प्लेयर्स पे ध्यान दोगे।
आयरलैंड का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो से पहले मैं आपको दिखाऊंगा हर प्लेयर का रोल। राइट हैंड बैट्समैन काफ़ी है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन भी आपको अगर चाहिए कोई तो आपको ग्राम होमे को खिलाना होगा। यही प्रॉब्लम आई आयरलैंड को लास्ट मैच में भी, इनके पास भर के हैं राइट हैंडर्स। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं पॉल स्टर्लिंग ने जीरो रन किए थे पिछले मैच में, जो इनके सबसे दिग्गज खिलाड़ी हैं। एंडी बेलबरिन तीन रन, लॉर्कन टकर ग्यारह, हैरी टेक्टर एक। इनका टॉप ऑर्डर लड़खड़ाया, कर्टिस कैम्फर ने आके टॉप स्कोर किया सत्ताईस रन के साथ, जॉर्ज डॉकरेल चौबीस, गैरेट डेलानी चौबीस, मार्क एडेयर नौ रन। फिनिशिंग करते दिखेंगे आपको डेलानी और मार्क एडेयर। Then आपको सिमी सिंह जीरो, वैसे तो ऑलराउंडर है सिमी सिंह भी, मकार्थी बाईस और जोशुआ लिटल सात। कि बॉलिंग में इनके फास्ट बॉलर्स बहुत अच्छे रहे थे। अगर आप देखो जॉश लिटल चार ओवर चौबीस पे तीन, चार ओवर थर्टी नाइन पे दो मार्क एडेर, बारी मकार्थी इकोनॉमिकल थे चार ओवर चौबीस पे जीरो, कर्टिस कैम्फर तीन ओवर उनतीस पे जीरो। Then spinners की बात करूं तो दो ओवर इक्कीस पे जीरो गैरेट डेलानी, तीन ओवर इकतीस पे दो सिमी सिंह। ठीक है, तो इनके सिक्स बॉलर्स यूज हुए थे, इस प्रकार बॉलिंग गई थी डेथ में ओवर। मार्क एडेयर ने ट्वेंटियथ, नाइनटीन्थ बैरी मैकार्थी और eighteenth Joshua Little. Barry McCarthy एक डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं आज के दिन। प्रैक्टिस मैच में भी आप देखोगे इन्हीं से कुछ ऐसे ही ओवर करवाए गए थे। वहां पे क्या था, वहां पे एक ओवर ज्यादा कर्टिस कैम्फर ने डाला था, सिमी सिंह ने एक ओवर कम, बाकी सब कुछ सेम चला। कर्टिस कैम्फर मिडल ओवर में बॉलिंग करते हैं, इसलिए यहाँ भी विकेटलेस थे पिछले मैच में भी। दोस्तों आयरलैंड की अगर मैं बात करूं फुल स्टैट्स प्लस इन्फो तो आपको देखने को मिल रहा है हर प्लेयर का रिकॉर्ड। इसमें सबसे इंप्रेसिव जो मुझे लगते हैं कर्टिस कैम्फर, आप लोगों को पता है काफी इंप्रेसिव है। जॉर्ज डॉकरेल अपने करियर में बहुत खेले हैं, बल्लेबाजी से भी बेहतर हो गए हैं, बॉलिंग कम कर रहे हैं, लेकिन पॉल स्टर्लिंग इसमें कोई शक की बात नहीं है, वन ऑफ द बेस्ट बल्लेबाज है आयरलैंड की टीम के। ठीक है, ऐसी कुछ इनकी अगर आप फॉर्म देखो तो उसमें फॉर्म वाइज मार्क एडेयर बढ़िया चल रहे हैं, कर्टिस कैम्फर ठीक ठाक चल रहे हैं, एवरेज ही जा रही है फॉर्म, गैरेट डेलानी की ठीक जा रही है, लेकिन फॉर्म में अभी आपको दिखेंगे कुछ प्लेयर जैसे इनके allrounder Simi Singh, bowler Joshua Little, ये अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा इनका रिसेंट रिकॉर्ड बढ़िया है। अभी हम स्कॉटलैंड की बात करते हैं। स्कॉटलैंड की टीम रिसेंट मैचेस में बड़ी टीम्स को हरा के आ रही है, not even just West Indies की बात नहीं कर रहा, इन्होंने और भी टीम्स को टक्कर दी है। तो इवन इंग्लैंड को I think एक दो साल पहले वनडे हराया था इन्होंने, तो उनके ही घर पे। ठीक है, तो टीम खराब नहीं है, इसमें कुछ बड़े खिलाड़ी हैं जो मैंने लास्ट टाइम भी नेम किए थे, रिची बेरिंगटन, केलम मैक्लॉयड, ये दो इनके बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज है। केलम मैक्लॉयड थ्री डाउन पे आते हैं, फिलहाल सिलेक्शन साठ परसेंट है, मैच के टाइम आपको चालीस से पैंतालीस मिलेगा, हो सकता है उससे भी कम हो जाए, क्योंकि कल भी मेरे साथ ये हुआ, ऐसे कुछ खिलाड़ियों का सिलेक्शन एकदम से कम हो जाता है, शायद लब फाइनल टीम्स टाइम लोग चेंज करते हैं, लेकिन केलम मैक्लॉयड बढ़िया प्लेयर है, ये गेम चेंजर बन सकते हैं। ठीक है, साफियान शरीफ है, इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड बढ़िया है। बाकी माइकल इजक, क्रिस ग्रेव्स बढ़िया स्पिन बॉलर्स है, बल्ले से भी परफॉर्मेंस, बॉलर मेन इनके रहेंगे मार्क वार्ड। ठीक है, थोड़ी सी सिक्स डाउन पे बल्लेबाजी करते हैं। डेवी फास्ट, ब्रैड व्हील फास्ट और क्रिस सोल भी ऑप्शन है, लेकिन क्रिस सोल के खेलने के कम चांसेस है, मोस्ट लाइकली वो ना खेलकर साफियान शरीफ से ही कंटिन्यू करें। लास्ट मैच में जॉर्ज मुनसे जरूर सुपर हिट रहे थे 66 not out, लेकिन मैं आपको बता दूं इनकी दो हिस्सों में इनिंग्स थी, इनफैक्ट तीन हिस्सों में।
पावर प्ले में इन्होंने, अगर आपने शॉट्स देखे ना इनके, ऐसे लग रहा था भाई इतने बड़े हिटर हैं कि आईपीएल में भी आ सकते हैं। देन कहानी आई पावर प्ले की, छः से सोलह ओवर में बिल्कुल ख़राब खेले, लग नहीं रहा था, टाइमिंग नहीं हो रहा था। फिर सोलह से बीस ओवर में फिर थोड़े से हिट किए, लेकिन पावर प्ले में इन्होंने बहुत बढ़िया बल्लेबाजी करी थी। मेन प्लेयर आ जाते हैं और इनका टिकना बहुत जरूरी है क्योंकि इकलौते लेफ्ट हैंडर है टॉप ऑर्डर में स्कॉटलैंड के, सो इनका टिकना जरूरी बन जाता है टीम के लिए। अब मैं आपको बता दूं, मार्क वॉट वैसे इनके ऊपर आ सकते हैं साफियान शरीफ के, तो ये नंबर आठ पे होने चाहिए, ध्यान रखना। बाकी मैं चीज़ आपको बता दूं कि दोनों टीम्स में लेफ्ट हैंडर्स की कमी होने की वजह से ऑफ स्पिनर का रोल कम, लेग स्पिनर का रोल और इवन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स का रोल ज़्यादा रहेगा। हालांकि सिमी सिंह जैसा ऑफ स्पिनर अगर छोड़ते हो तो थोड़ा रिस्क रहेगा। माइकल लीजक का मैंने लास्ट टाइम स्पेशली बोला था क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों ओवर डालेंगे, आपने देखने को मिला और हिटिंग भी बढ़िया करते हैं। काफ़ी लोगों ने सीवीसी किया है, but I am not so sure कितने ओवर मिले इस मैच में। हालांकि छः ही बॉलर हैं तो दो से तीन ओवर डाल भी सकते हैं। पिछले मैच में मार्क वॉट चार ओवर बारह पे तीन, गजब। ब्रैड व्हील चार ओवर बत्तीस पे दो, माइकल लीजक चार ओवर चौदह पे दो, शफरीफ को एक विकेट, जॉश डेवी जो स्विंग बॉलर है उनको भी एक विकेट, ठीक है। बाकी यहाँ पे कहानी अगर देखोगे प्रैक्टिस मैच की, उसमें भी इनसे काफ़ी ओवर करवाए गए थे। जैसे माइकल लीजक ने तो एक ही डाला था, बेरिंगटन ने एक ही, लेकिन मार्क वॉट ने पूरे चार, क्रिस ग्रीव्स दो, डेवी सोल और ब्रैड व्हील ने चार। ये इनकी प्रैक्टिस मैच की कहानी है, आप ये भी रीड कर सकते हो। स्कॉटलैंड का अगर आप फुल स्टार्ट देखोगे, कैलम मैक्लॉयड आपको एक अलग लेवल खिलाड़ी मिलेंगे, सत्ताईस की एवरेज, इनफैक्ट इवन बेरिंगटन तीस की एवरेज, दोनों इनके माहिर खिलाड़ियों में आते हैं। रिसेंट टाइम्स में मुंजे ने परफॉर्मेंस दिया है, लीसक ने बल्ले और गेंद दोनों से परफॉर्मेंस दिया है, क्रिस ग्रीव्स ने बहुत अच्छी बल्ले से परफॉर्मेंसेस दी है। रन चाहे इनके बीस बाईस ही आते हो, लेकिन तेजी से रन कर देते हैं, कुछ मैचेस में थर्टी भी क्रॉस किया है, ठीक है। बाकी बॉलिंग में सबसे एक्सपीरियंस इनके जॉश डेवी हैं, सिलेक्शन कम है। रिसेंटली इनके लिए ब्रैड व्हील बहुत तगड़ी बॉलिंग कर रहे हैं, मार्क वॉट तो अच्छा करते ही हैं। अब मैं आपको मैचअप्स दिखा देता हूँ। मैट क्रॉस की बात करें जो स्कॉटलैंड के विकेट कीपर प्लेयर हैं, वन डाउन पे आते हैं जनरली, ठीक है। डॉकरेल के आगे एक बार आउट है, बेरी मैकार्थी पे एक बार आउट, डेलानी पे एक बार आउट, बाकियों को ठीक खेले हैं। मंजे का देखना इंपॉर्टेंट है, ये भी डॉकरेल के आगे तीन बार आउट है, अडेयर के आगे एक बार आउट। डॉकरेल आपको बता दूं दो हज़ार सात से आयरलैंड के लिए खेल रहे हैं। जो मैच में उन्होंने पाकिस्तान को हराया था दो हज़ार सात ओडीआई वर्ल्ड कप, अगर आपको नहीं पता, आयरलैंड डिफीटेड पाकिस्तान, एन ओब्रेन, उसमें नील ओब्रेन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल खेले थे, लेकिन जॉर्ज डॉकरेल भी उस मैच में खेले थे जितना मुझे याद है। तो बहुत टाइम से खेल रहे हैं, अब बॉलिंग कम करते हैं। मैचअप्स में आपको बहुत पुराना रिकॉर्ड भी मिलता है, ठीक है, तो समझो अब बॉलिंग कम करते हैं। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स काम आ सकते हैं, राइट हैंडर्स बहुत हैं। बेरिंगटन डॉकरेल के आगे आउट, सिमी सिंह के आगे आउट, केलम मैक्लॉयड देखोगे डॉकरेल, डेलानी, स्टर्लिंग के आगे आउट। माइकल लीजक देखोगे normal stats, only Barry McCarthy पे विकेट, साफियान शरीफ का लिख दिया, जनरली मैं इनको बॉलर ही मानता हूँ, लेकिन बाकी क्रेग वॉलेस है विकेट कीपर बल्लेबाज अगर खेलें तो। आयरलैंड में इंटरेस्टिंग मैचअप्स है क्योंकि भाई Lorcan Tucker, Hamza Tariq, Mark Watt के आगे है, मार्क what से कई बार ओवर करवा लिया जाता है थर्ड फोर्थ, ठीक है, तो ध्यान रखना लॉर्कन टकर हो सकता है उस टाइम पे खेल रहे हो, वन डाउन के प्लेयर हैं। हैरी टेक्टर, हमजा तहीर के आगे आउट है, पॉल स्टर्लिंग इंपॉर्टेंट मैचअप्स है दोस्तों, ब्रैड व्हील के आगे दो बार आउट, वॉट के आगे एक बार, बाकी लीजक और तहीर के आगे एक बार। लेकिन इनका जो इंटरेस्टिंग स्टैट्स है, मार्क वॉट के आगे तो नॉर्मल है, एक विकेट दिया लेकिन रन किया, लेकिन ब्रैड व्हील से परेशान रहे हैं खासा, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। एंडी बेलबरी ने मार्क वॉट के आगे एक बार, तहीर के आगे एक बार, ब्रिंगटन के आगे भी एक बार आउट हुए हैं। सिमी सिंह भाई ब्रैड व्हील के आगे एक बार, बेरिंगटन के आगे एक बार, इकलौती गेंद पे। गैरेट डेलानी मार्क what और बेरिंगटन पे, जबकि डॉकरेल का नॉर्मल है। दोस्तों जब आप अपनी टीम सेलेक्ट करने आएंगे विकेट कीपिंग में आप लॉर्कन टकर, मैथ्यू क्रॉस पाएंगे। क्रेग वॉलेस, स्टीव डोहेनी खेलते भी हैं तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। दोनों टीम्स के number one picks Lorcan Tucker, Matthew Cross रहेंगे। दोनों आते हैं one down. Head to head में रिकॉर्ड मैथ्यू क्रॉस का बढ़िया है, दो हाफ सेंचुरीज है आठ मैच में, यानी दो बार फिफ्टी करी है। लेकिन सेफ कॉल रिसेंट फॉर्म को देखते हुए लॉर्कन टकर ही बेहतर है, क्योंकि इनका बताया था साउथ अफ्रीका को सत्तर किए थे अभी हाल ही में ही, ठीक है, साउथ अफ्रीका के बॉलिंग अटैक को। उसके अलावा इन्होंने फिफ्टी भी क्रॉस किया था, अफगानिस्तान को फिफ्टी करा था। तो कहीं ना कहीं रिसेंट फॉर्म देखते हुए लॉर्कन टकर ही मुझे बेहतर विकल्प लगे। अगर आप मैथ्यू क्रॉस भी चाहो तो कोई खराब बात नहीं है, दोनों का बल्लेबाजी पोजीशन वन डाउन ही है और मैथ्यू क्रॉस एग्रेसिव प्लेयर है, तेज खेलने की ही कोशिश करते हैं। लास्ट मैच में इन्होंने लॉन्ग ऑन की तरफ शॉट लगाना चाहा था, लेकिन होल्डर की बॉल पे क्लियर नहीं कर पाए थे लॉन्ग ऑन को। बहुत तगड़ा कैच इनका पकड़ा गया था जितना मुझे याद है, शमारा ब्रुक्स के द्वारा, if I am right, ठीक है। अब हम बल्लेबाजी पे आते हैं। George Munsey left hand player, again मैंने बताया इनका रोल इंपॉर्टेंट है, आप चाहो तो रिस्क लेके ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन लास्ट मैच में 66 के बाद हर कोई लेना चाहेगा और मैं भी ले रहा हूँ। बट मैं आपको बता दूं कोई डिफॉल्ट पिक नहीं है, जस्ट because last match में चल गए ज़रूरी नहीं है लेना ही लेना, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंशियल्स भी बहुत अच्छे हैं। स्टर्लिंग सिलेक्शन कम है, लेकिन आपको पता है मैक्सिमम लोग लेके आएंगे। वन डाउन के प्लेयर रहे थे शुरुआत में करियर में, लेकिन उसके बाद जब विलियम पोर्टरफील्ड चले गए, वैसे तो इन्होंने विलियम पोर्टरफील्ड के साथ भी काफ़ी ओपनिंग करी है, लेकिन अब पक्के ओपनर हो चुके हैं। इन्होंने करियर में बहुत ओपनिंग करी है, फिर भी लोग इनको ड्रॉप कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इनका रिसेंट फॉर्म जो सीपीएल में था काफ़ी ख़राब रहा। उसके बाद लास्ट मैच जो इनका था उसमें भी रेगुलर आप कह सकते हो फेल हुए, इवन जीरो लास्ट मैच में। बट मैं पॉल स्टर्लिंग को लेके चल रहा हूँ, बड़े प्लेयर हैं, आयरलैंड को जीतने की जरूरत है अगर इस टूर्नामेंट में बने रहना है, और स्कॉटलैंड को हराएंगे तो वैसे ही फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि स्कॉटलैंड विंडीज़ तक को हरा के आई है। सो मैंने स्टर्लिंग को बैक किया है, ठीक है। डॉकरेल है, इस मैच में गेंदबाजी आ सकती है। आपने कहाँ देखा मैचअप्स में देखा कितना तगड़ा परफॉर्मेंस है। आपने ये देखा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स का रोल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्कॉटलैंड में सिर्फ टॉप ऑर्डर में एक लेफ्ट हैंडर दिख रहे हैं। उसके बाद सीधा मुंजे के बाद जाके नीचे सिक्स डाउन पे आपको मार्क what मिलते हैं, बीच में सारे राइट हैंडर्स हैं, तो कहीं ना कहीं डॉकरेल बॉलिंग कर सकते हैं। Then Harry Tector हैं, तगड़े बल्लेबाज हैं, काफ़ी अच्छे टैलेंटेड प्लेयर हैं, रिसेंट फॉर्म एवरेज रहा है। केलम मैक्लॉयड, मैं स्किल के मामले में इनको नंबर वन रेट करूंगा इस सेक्शन में। क्यों भाई? क्योंकि आपके आपको ना थ्री डाउन पे बल्लेबाजी भी देता है प्लेयर, ठीक है, और कहीं ना कहीं पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करते हैं। बॉलिंग से तो रोल मुझे नहीं दिख रहा, लेकिन वनडे में इस साल इन्होंने बहुत बढ़िया खेला है। यूएसए को भी शतक लगाया था, रेगुलर हंड्रेड्स मारी हैं और fifties. I think on trot सात मैच में इन्होंने तीन हाफ सेंचुरीज, दो शतक लगाए थे, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बन चुके हैं केलम मैक्लॉयड। वो बात थी वनडे की। यहाँ आ रहे हैं थ्री डाउन और टी ट्वेंटी में थ्री डाउन में कई बार अगर चेजिंग में है तो आप शायद इग्नोर करोगे।
वही रीज़न देखते हो क्योंकि रिची बेरिंगटन टू डाउन है एंड ये भी पार्ट टाइम फास्ट बॉलिंग कर लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया के विकेट्स में कई बार ऐसा बॉलर विकेट ले जाता है एक दो ओवर करके। ये रीज़न है मैं बेरिंगटन के साथ हूँ, क्योंकि ये स्किल वाइज मुझे लगता है स्कॉटलैंड के बेस्ट प्लेयर हैं अलॉन्ग विद यहाँ पे केलम मैक्लॉयड। ये दोनों मेरे हिसाब से टॉप है, बट मैं अभी ओपनर के साथ गया हूँ मुंजे और स्टर्लिंग। यहाँ आप चाहो मुंजे को ड्रॉप करके किसी को कर लेना, बट बाकियों में आप चेंज मत करो तो बेहतर है। Even Andy Balbirnie one down है, एम जोन्स ओपनिंग पे, तो भाई सारे बल्लेबाज खेल रहे हैं, गेम चेंजर आधे यहीं छुपे हैं। Then मैं ऑलराउंड सेक्शन पे आया हूँ, ठीक है। माइकल लीजक मैं लास्ट मैच के बाद डाइसी हूँ, लास्ट मैच में मैंने लिया भी था और आपको मैंने सजेस्ट किया था लेना है क्योंकि ओवर करेंगे, सामने लेफ्ट हैंडर्स भरपूर थे। वेस्ट इंडीज़ में आपको बताया था मैंने पहले ही लेफ्ट हैंडर है, Nicholas Pooran, Kyle Mayers, Evin Lewis, तो माइकल लीजक इंपॉर्टेंट बन गए थे। लेकिन अब सामने एक लेफ्ट हैंडर मुझे दिख रहा है, एक भी नहीं दिख रहा है इनफैक्ट मुझे आयरलैंड की टीम में। टॉप राइट हैंडर्स ही हैं, जो आयरलैंड की टीम में लेफ्ट हैंडर है उनको खिलाया नहीं ग्राम हुमे को, ठीक है। तो कहीं ना कहीं माइकल लीजक ही इंपॉर्टेंट बॉलर उतने नहीं दिख रहे। हालांकि स्कॉटलैंड की टीम में छः मेन बॉलर हैं, उसमें इनकी भी गिनती है, तो ये दो से तीन ओवर कर जाएं, ज़रूरी नहीं है कि मैचअप के अकॉर्डिंग ओवर ना मिले, बट हाँ मैचअप का एडवांटेज नहीं है इस बार, ठीक है। Then Simi Singh है, कर्टिस कैम्फर। कर्टिस कैम्फर मेरी नंबर वन पिक है। देखो इनका भी सिमी सिंह का सेम है, ऑफ स्पिनर है, जबकि स्कॉटलैंड की टीम में केवल एक लेफ्ट हैंडर है, तो पता नहीं कितने ओवर मिले, बट ये ज़्यादातर विकेट टेकर हैं, वेरिएशंस अच्छे हैं, तो ओवर मिल जाते हैं इनको। लास्ट मैच में थोड़े अनलकी रहे कर्टिस कैम्फर, बट मैं बैक कर रहा हूँ क्योंकि तीन ओवर मिडल में डाले थे और कहीं ना कहीं बल्लेबाजी से काफ़ी अच्छे हैं। आयरलैंड इनको अगर प्रॉपर यूजेज दे मेरे हिसाब से वन से टू डाउन खिलाएं तो ये आयरलैंड के बेस्ट प्लेयर बन सकते हैं, लेकिन वो आयरलैंड कर नहीं रही, फिर भी इंपॉर्टेंट है, हम टीम में लेके चलेंगे। क्रिस ग्रीव्स एक ऐसा खिलाड़ी जो हमेशा पॉइंट्स में रहता है, लास्ट मैच में भी चालीस पॉइंट देके गए। बहुत कम लोग इनको लेते हैं, बट कहीं ना कहीं स्कोरिंग में हमेशा ये पॉइंट देते हैं। क्यों भाई मैं आपको ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, रीज़न है इसका। ये लास्ट ईयर के आप मैचेस देख लो, हर मैच में बीस नबाद, पंद्रह, पच्चीस कुछ ऐसे स्कोर कर रहे थे, जिस मैच में स्कोरिंग नहीं, एक दो विकेट आके निकाल रहे थे, तो पॉइंट्स में रहते हैं। Safyaan Sharif fast bowler, good bowler है। Gareth Delany again spin bowler who can actually get wickets as well. Spin bowling करते हैं दो ओवर लेग ब्रेक के और फिनिशिंग करेंगे आयरलैंड से। मैंने ऑलराउंडर में अभी केवल कर्टिस कैम्फर को लिया है, हम बाद में आएंगे और कौन सा खिलाड़ी लेना है देखने। अभी हम चल रहे हैं बॉलिंग सेक्शन पे। बॉलिंग में कुछ खिलाड़ी पक्के करने हैं आपको, जैसे Joshua Little, Mark Adair, Brad Wheal, ये तीन खिलाड़ी आपको हर हालत में चाहिए। ये तीनों अपनी टीम से मेन पेस बॉलिंग करेंगे। आयरलैंड के लिए चार ओवर अडेयर ने किए थे, चार ओवर जोशुआ लिटल, स्कॉटलैंड से चार ओवर ब्रैड व्हील। इसमें एक ओवर डेथ में डाला था अठारहवां ओवर लिटल ने, ट्वेंटियथ ओवर मार्क अडेयर ने। स्कॉटलैंड के ब्रैड व्हील भी आप कह सकते हो डेथ बॉलर, एक आधा ओवर करेंगे, ठीक है। और दो हंड्रेड में खेलने का एक्सपीरियंस है, लेने इंपॉर्टेंट है। नाउ अब आपके ऊपर गेम आती है। मैंने आपको बताया कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ओवर करने चाहिए, राइट हैंडर्स बहुत है, तो मार्क वॉट को मैं लेके चल रहा हूँ क्योंकि ये सिक्स डाउन पे बल्लेबाजी भी करते हैं, स्कॉटलैंड के मेन प्लेयर है, नब्बे परसेंट सिलेक्शन है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ा, लेके ही चलो, ठीक है। हर चीज़ इनके फेवर में जा रही है तो ले लिया भाई।
अब हमारे गेम चेंजर आनी है। अब यहाँ नौ प्लेयर आपके पास आ गए हैं, आपको सेफ जाना है, सिलेक्शन देख के जाना है। लीजक को ले लो, सिमी सिंह को ले लो, बल्लेबाजी में हैरी टेक्टर को ले लो, मैक्लॉयड को ले लो। वैसे मैक्लॉयड का कम जाएगा सिलेक्शन, मैं आपको बता रहा हूँ वो गेम चेंजर है, ये मत सोचना बहुत लोग उनको लेंगे। अब जो है आप पास important options, Barry McCarthy fast bowler चार ओवर किए, ध्यान रखना। जोशुआ डेवी चार ओवर करेंगे, सेवन डाउन बल्लेबाजी भी, करियर में थोड़े स्कोरिंग भी करी हुई है, बड़ी लीग्स में खेलने का एक्सपीरियंस रखते हैं जोशुआ डेवी, ध्यान रखना। मैं यहाँ पे किसको लेके जा रहा हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ लेके जा रहा हूँ गैरेट डेलानी को। मैंने बताया left arm orthodox leg spinners का काम रह सकता है, प्लस फिनिशिंग में गैरेट डेलानी बढ़िया है। मन मेरा क्रिस ग्रीव्स के साथ भी बहुत है, लेकिन मैं थोड़ा सा टेम्प्ट हो रहा हूँ एक फास्ट बॉलर को चूज़ करने के लिए जो मुझे विकेट्स दे। इस वजह से मैं जोशुआ डेवी के साथ टेम्प्ट हो रहा हूँ लेने को, क्योंकि मुझे लगता है ये एग्रेसिव नेचर के प्लेयर हैं, प्लस सेवन डाउन बल्लेबाजी भी करते हैं, ये विकेट्स के लिए जाते हैं, भले ही इनको रन पड़ जाए, इनकी बॉलिंग आप देखोगे ना जॉश डेवी की क्लियर विकेट्स के लिए जाते हैं, तो इसलिए मैं इनको सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ मेरी टीम में बदलाव आ सकता है, सिमी सिंह चाहिए तो वो ले लो भाई, जो सेफ कॉल्स हैं आप ले सकते हो, लेकिन मैं आपको सिलेक्शन के आधार पर टीम देने आ जाऊँ तो मेरा मतलब ही नहीं है ना। लेकिन ये मेरी टीम है, इसमें आप जो चेंज चाहते हो मैंने आपको क्लियर समझाया सबके बारे में। दस के दस प्लेयर जो मैं और खेलने वाले हैं, ग्यारह प्लेयर इनफैक्ट सबको मैंने बताया, तो आप जिसको चाहो ले सकते हो। कप्तानी मैंने अपनी कर्टिस कैम्फर को दी है। वाइस कैप्टनसी के लिए जो मेरे पास विकल्प है, मार्क एडेर है, ब्रैड व्हील है, मार्क वॉट है, ठीक है। मैं एक्चुअली अभी भी फास्ट बॉलर मार्क एडेर के साथ गया हूँ, कप्तानी कैम्फर, वाइस कैप्टनसी अडेर, इसको आप रिवर्स कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये देख के कि अडेर को जनरली डेथ में ओवर मिल जाता है, ठीक है, जबकि कर्टिस कैम्फर मिडल में है, तो ये चीज़ आप रिवर्स कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपको हेल्प हुई। अगर आपको लगता है आपको कुछ सीखने को मिला तो एक लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब नहीं किया cric11forecast को तो जल्दी से सब्सक्राइब करो यूट्यूब चैनल पे हमारे, और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है टेलीग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर जुड़ जाना।